हेलो बच्चों, बच्चों ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम की जो डेट है वो अनाउंस हो चुकी है और हमने बहुत सारी तैयारी भी कर ली है, लेकिन क्यों ना एक लास्ट राउंड मारते हैं chemistry के रिवीजन का। 10 दिन 10 चैप्टर, लेकिन रिवीजन ऐसा कि सीधा जो है हम क्वेश्चंस को हिट करने वाले हैं। किसके आधार पर? ब्लूप्रिंट के आधार पर। पहला विलयन लेसन अपने शुरू करते हैं, मैं बताऊंगा पूरी कहानी कैसे। अभी 15 से 20 मिनट की क्लास है, विलयन लेसन में रिवाइज करवा रहा हूं, डेली एक लेसन रिवाइज करवाऊंगा आपको। मेरी क्लास के तुरंत बाद आपने अपनी बुक नोट्स जो भी जिससे भी आपने तैयारी की है वो उठाना है और 2 घंटे में उस चैप्टर को तैयारी तैयार करना है। पांच द-, अ, पांच दिन मतलब 5 फरवरी से जो है हम ये स्टार्ट कर रहे हैं और 14 फरवरी तक हम पूरे के पूरी chemistry का रिवीजन मार डालेंगे, डेली 2.5 घंटे chemistry पढ़ करके। आपने इस ब्लूप्रिंट को बहुत जगह सुन लिया, पढ़ लिया। वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे, रिक्त स्थान आएंगे, अति लघुत्तरात्मक आएंगे, लघुत्तरात्मक आएंगे, लेकिन इसका फायदा कैसे उठाना है, चलिए पहले चैप्टर के रिवीजन से हम शुरू करते हैं। लेसन का नाम है विलयन और इस लेसन से 6 नंबर के प्रश्न आएंगे, 6, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होगा, रिक्त स्थान वाला भी होगा, अति लघुत्तरात्मक के 2 होंगे और लघुत्तरात्मक के 2 होंगे। अब ये बात सुनने के बाद में अब इसका यूज कैसे करना है, आए अपने इधर देखते हैं। हुआ क्या कि सबसे पहले आपने टॉपिक, आप गाइड खोलेंगे, आपके पास टॉपिक विलयन आ गया। विलयन में आपको पता है कि विलय वो होता है जो विलयन में कम मात्रा में उपस्थित होता है, विलायक वो होता है जो विलयन में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित होता है। तो बस भाई हमारे पास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन गए कि विलयन में जो कम मात्रा में उपस्थित होता है कहलाता है विलय, विलयन में जो सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित होता है वो कहलाता है विलायक कहलाता है। तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। फिर आया हमारे पास समांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण में हम क्या करने वाले हैं बच्चों? समांगी मिश्रण में आपको अति लघुत्तरात्मक में जो 1 नंबर की परिभाषा है वो पूछी जा सकती है। कहा जाएगा समांगी मिश्रण किसे कहते हैं, तो आप कहेंगे कि वह मिश्रण जिसके, जिसके प्रत्येक स्थान पर सभी अवयवों का संगठन एक समान होता है उसे हम समांगी मिश्रण कहते हैं। ये आपने याद कर लिया होगा। फिर हमारे पास नेक्स्ट जो आता है वो आता है बच्चों विलयन के प्रकार, विलयन के प्रकार, ठीक है। तो विलायक की अवस्था के आधार पर विलयन के जो हमारे पास प्रकार है ना, विलायक की अवस्था के आधार पर वो हमारे पास है गैस विलयन है और द्रव विलयन है और ठोस विलयन है। ध्यान रखना ये किसकी अवस्था है, विलायक की अवस्था है। विलय इसमें गैस, द्रव, इसके अंदर विलय क्या हो सकता है, विलय इसके अंदर हो सकते हैं बच्चों, गैस भी हो सकता है, इनमें द्रव भी हो सकता है और ठोस भी हो सकता है, तीनों इसके अंदर विलय हो सकते हैं, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्वेश्चन क्या बनेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। क्या बनेगा कि आपको कहेगा कि भैया आप बताओ कि द्रव क्लोरोफॉर्म, द्रव क्लोरोफॉर्म का N2 gas में विलयन किस प्रकार का विलयन है, ठीक है। तो द्रव क्लोरोफॉर्म को N2 gas में घोला गया है, द्रव को गैस में घोला गया है, इसका मतलब विलयन कौन सा हो गया, द्रव का गैस में विलयन हो गया, ठीक है बच्चों। तो ऐसे नीचे कई ऑप्शन दिए होंगे, उसमें से अपने को ये सिलेक्ट करना है। दूसरा इसका ऑपोजिट क्वेश्चन क्या आएगा, ऑपोजिट क्वेश्चन ये आएगा कि निम्न में से द्रव गैस विलयन कौन सा है। अब नीचे कई ऑप्शन दे देगा, तो आपको समझना है कि भैया द्रव क्लोरोफॉर्म को अगर N2 gas में घोलोगे तो ये द्रव का गैस में विलयन है, ठीक है। इसी तरीके से कपूर का N2 gas में विलयन कौन सा गैस विलयन है भाई, तो ठोस का गैस में विलयन है। तो आपको मैं ये क्या करवा रहा हूं, मैं आपके माइंड में क्वेश्चंस डाल रहा हूं। आपने जब ये क्लास खत्म होने के बाद में दो घंटे जो पढ़ाई करनी है इस लेसन की, वो मेरे इन क्वेश्चंस के साथ में करनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये आपके दो टॉपिक हो जाएंगे कंप्लीट। अच्छा, छोट कोई भी क्वेश्चन नेग्लेक्ट नहीं करेंगे, कुछ भी पूछा जा सकता है। आपको पूछ लिया जाए, क्योंकि ये अपने सिलेबस में है, आपको कह दिया जाए बताओ द्विअंगी विलयन में घटकों की संख्या कितनी होगी, तो बच्चों दो होगी। त्रिअंगी में कितनी होगी, तीन होगी। इसमें इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं और जाएंगे। आप देखना पेपर के बाद कि ऐसे बिल्कुल आसान से प्रश्न भी पेपर में आएंगे, ठीक है। जरूरी नहीं है कि बहुत बड़े डेरिवेशन वगैरह से ही क्वेश्चन पूछे जाएं, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और जो टॉपर्स बच्चे होते हैं वो अक्सर यही गलती करते हैं कि इस तरीके के प्रश्न वो नहीं कर पाते। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं विलयन के प्रकार के बाद सांद्रता की बात करते हैं। और सांद्रता के अंदर आपसे जो है वो प्रतिशतता जो है, प्रतिशतता, सांद्रता का जो प्रकार है प्रतिशतता, इसमें से किस प्रकार के प्रश्न होंगे। आप देखो कि अप्रतिशतता कितने कितने प्रकार की, तीन प्रकार की, एक तो भार भार प्रतिशत, एक आयतन बटा आयतन प्रतिशत और एक भार बटा में आयतन प्रतिशत, ठीक है। अगर इनमें से किसी की परिभाषा पूछ ले तो हो गया भाई विलय का भार बटा में विलयन का भार, ठीक है, गुणा में सौ, ये अपने पास भार भार प्रतिशत हो गया। ऊपर विलय है नीचे विलयन है, इन तीनों में विलय का आयतन बटा में विलयन का आयतन गुणा में सौ, क्योंकि प्रतिशतता ज्ञात करनी है तो गुणा में सौ करना ही पड़ेगा, तो वो अपने पास आयतन आयतन प्रतिशतता होगी। विलय का भार बटा में विलयन का आयतन गुणा में सौ, ये भार आयतन प्रतिशतता हो गई, ठीक है। लेकिन इसके अंदर एक जो एक तो ये क्वेश्चन होगा कि भाई परिभाषा पूछ ले या आपके पास कोई सवाल पूछ ले। सवाल पूछ ले तो कोई दिक्कत नहीं है भैया, हमने विलय का भार रखना है बटा में विलयन का भार रखना है और, और गुणा में क्या कर देना है, सौ कर देना है, तो हम जो है इससे हम प्रतिशतता निकाल लेंगे, वो भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी इसमें से एक क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है कि भाई जो आयतन आयतन प्रतिशतता है, मॉडल पेपर में ये क्वेश्चन दे रखा है कि इसके अंदर पैंतीस आयतन बटा में आयतन प्रतिशत है, किसका विलयन है, किसका, एथिलीन ग्लाइकॉल, एथिलीन ग्लाइकॉल के जलीय विलयन है। एथिलीन ग्लाइकोल का कैसा विलयन है? जलीय विलयन। इसका उपयोग किसमें किया जाता है? कार रेडिएटर्स में किया जाता है। कहां किया जाता है? ठंडे प्रदेशों में किया जाता है। और क्यों किया जाता है? क्योंकि ये एक प्रतिहिमकारी मिश्रण है, प्रतिहिमकारी मिश्रण है। और ये क्या काम करता है? ये जल के हिमांक को जीरो डिग्री से घटा करके माइनस सत्रह डिग्री कर देता है। ये लो प्रश्न ही प्रश्न हो गई, ठीक है। तो आपके पास पहला प्रश्न जो आपके मॉडल पेपर में दे रखा है, क्या कहा जाएगा कि भैया ध्रुवीय प्रदेशों में या ठंडे प्रदेशों में कार रेडिएटर में कौन सा विलयन डालने की सलाह दी जाती है? तो पैंतीस आयतन बटा आयतन प्रतिशत एथिलीन ग्लाइकोल के जलीय विलयन की सलाह दी जाती है, ठीक है। और ये क्यों दी जाती है? क्योंकि ये प्रतिहिमकारी मिश्रण है। या यूं भी पूछ ले कि एथिलीन ग्लाइकोल का जलीय विलयन जो है वो किस प्रकार का मिश्रण है, तो प्रतिहिमकारी मिश्रण है। ये क्यों प्रतिहिमकारी मिश्रण है? क्योंकि ये जल के हिमांक को जीरो डिग्री से घटा करके माइनस सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड कर देता है। तो ये जो प्रतिशत से जब आप पढ़ोगे तो इस प्रकार के सवाल जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। ये लघुत्तरात्मक में भी पूछा जा सकता है, अति लघुत्तरात्मक में भी पूछा जा सकता है, इसका रिक्त स्थान भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सामने आ गए। चलिए बच्चों, इसके बाद हम बात करते हैं आपकी बड़ी फेवरेट सी आ, टॉपिक है, क्या है? मोलरता, जिसको हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। मोलरता क्या होती है? ध्यान रखना कि भैया ये अपने पास क्या है? विलयन। क्या है बच्चों? विलयन। इसमें क्या घोलना है? विलय के मोल। क्या घोलना है? विलय घोलना है। कितना लेना है ये विलयन? एक लीटर। आप कहोगे एक लीटर विलयन में घुले हुए विलय के मोलों की संख्या, मोलों की संख्या जो है वो मोलरता कहलाती है। क्लियर होगी बात? एक लीटर विलयन में घुले हुए विलय के मोलों की संख्या, गौर करना, विलयन लेना है और लीटर में लेना है, विलय के मोल वही रहेंगे। क्लियर? ताप जो है इसके अंदर ध्यान रखना, ताप हमें निश्चित करना है, वो हम अभी बात करने वाले हैं, ठीक है। मोलरता की अगर आपको, मोलरता का अगर आपसे सूत्र पूछ ले तो आपके पास विलय के मोल एन बी बटा में विलयन का आयतन, ठीक है, अगर ये आयतन एम एल में है तो ऊपर आ जाएगा हजार और गुणा में, सॉरी, यही जो है अपने पास विलय के मोल बटा में विलयन का आयतन, और अगर एमएल में है तो ऊपर क्या आ गया? हजार। ये मोलरता का जो है वो सूत्र बन जाएगा। अगर विलय के मोल को और तोड़ना है तो विलय की ग्रामों में मात्रा बटा में विलय का अणुभार गुणा में विलयन का आयतन, किसमें है? एमएल में है तो ऊपर आ जाएगा हजार। तो ये लो, ये मोलरता का सूत्र बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, न्यूमेरिकल भी पूछा जा सकता है। ध्यान रखना, ग्रामों में मात्रा दे दे, आयतन दे दे, अणुभार पूछ ले, मोलरता दे दे और अणुभार पूछ ले, तो ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके इधर लाना है, ठीक है। आप गौर करना, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आएंगे जिसको हमने पहले नहीं पढ़ा होगा।
आपने सिर्फ न्यूमेरिकल को पढ़ना है, जो चीजें हमें दिखाई दे रही है वो देख लेनी है, फिर जो पूछा गया है उसका फॉर्मूला लिख लेना है। अगर उस फॉर्मूले से, जैसे मान लो ये वाला फॉर्मूला आपने लिख लिया, लेकिन उसके अंदर भार दे रखा है, अणुभार दे रखा है, तो इसका मतलब एनबी को और आगे तोड़ने की जरूरत है। अगर ये लीटर में दे रखा है तो ऊपर हजार नहीं आएगा, ठीक है। तो वहां जो है इंस्टेंट आपको अपने दिमाग का उपयोग करना होगा। क्लियर हुई बात? ठीक है, चलिए। और मोलरता का एक बहुत बड़ा कंसेप्ट और समझ लें कि यह, ये मोलरता जो है वो ताप से प्रभावित होती है, ठीक है। कैसे प्रभावित होती है ताप से? क्योंकि इसमें क्या लिया जाता है, आयतन पद प्रयुक्त होता है, इसलिए ये ताप से प्रभावित होती है। आयतन ये पड़ा, ताप बढ़ेगा तो आयतन बढ़ेगा, आयतन बढ़ेगा तो मोलरता घटेगी, ठीक है। तो इस प्रकार के जो प्रश्न है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। क्लियर? तो मोलरता हुई कंप्लीट। इसके बाद मैं बात कर रहा हूं मोललता की। तो मोललता में क्या होगा बच्चों? स्मॉल एम होगा, लेकिन यहां पर विलयन की जगह क्या होगा? विलायक होगा। क्या होगा? विलायक होगा। और लीटर की जगह क्या होगा? एक किलोग्राम होगा। देखो मोललता और मोलरता बोलने में एक जैसा लगता है, लेकिन भैया बातें बहुत अंतर हैं, ठीक है ना। गौर कर लेना कि विलयन की उसमें मोलरता में विलयन था और मोललता में क्या है? विलायक। किसमें? एक किलोग्राम में, ठीक है। इसमें ताप की बात नहीं करनी। क्या कहोगे कि एक किलोग्राम विलायक में घुले हुए विलायक के मोलों की संख्या मोललता कहलाती है, ठीक है। ये आ, बस यही यहां पर जो है विलयन के आयतन की जगह भार लेंगे, लेकिन किसका? विलायक का भार लेंगे। अगर ये ग्रामों में है तो ऊपर हजार आ जाएगा, किलोग्राम में है तो ऊपर हजार नहीं आएगा। बस ये सेम टू सेम जो है वो आपके पास फॉर्मूला बन जाएगा। कैपिटल एम की जगह ये क्या बन जाएगा? स्मॉल एम बन जाएगा, ठीक है। और यहां पर यह ताप से प्रभावित नहीं होती, क्यों? क्योंकि इसके अंदर भार पद प्रयुक्त हो रहा है और भार का, भार पर ताप का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो एक जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न जो है वो मॉडल पेपर में दे ही रखा है कि मोलरता और मोललता में क्या अंतर है, ठीक है। एक विलयन की मोलरता और मोललता में क्या अंतर है। तो आप मोललता और मोलरता के अंतर अगर लिखनी है, लिखने हैं तो आप दोनों की परिभाषा लिख दें और बाद में लिख दें कि मोलरता ताप से प्रभावित होती है क्योंकि उसमें आयतन पद प्रयुक्त होता है, मोललता ताप से प्रभावित नहीं होता क्योंकि इसमें भार पद प्रयुक्त होता है, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से ये वाली बात भी हो जाएगी। फिर हम बात करेंगे कि ध्यान रखना बच्चों कि जो कोई भी पूरा सिलेबस जो है हमने छोटे क्वेश्चंस पर बड़ा फोकस करना है। आपने एक चीज ब्लूप्रिंट पे ध्यान दी होगी कि यार छप्पन छप्पन नंबर का पेपर है, इक्यावन प्रश्न आने हैं, तो इसका मतलब लगभग एक नंबर का एक ही हो गया। तो बड़े क्वेश्चंस की तो कोई बात ही ना करे, छोटे छोटे क्वेश्चंस पर ही फोकस करना है अपने को ज्यादा। क्लियर। इसके बाद अपने पास नेक्स्ट जो वर्ड आता है वो है, टॉपिक आता है वो है मोल अंश, जिसको हम मोल भिन्न भी कहते हैं।
देखो इसके लिए क्या है कि भैया विलयन में उपस्थित किसी एक अवयव के मोलों की संख्या और विलयन में उपस्थित सभी अवयवों के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को मोल अंश कहते हैं। ठीक है, ये तो परिभाषा हो जाएगी। अगर आपसे न्यूमेरिकल पूछे तो जिसका पूछा है मोल अंश उसके मोल ऊपर रखने, बटा में सारे मोलों जितने भी अवयव हैं सबके मोल नीचे रखने और मोल अंश आ जाएगा। ठीक है, न्यूमेरिकल। और लेकिन सबसे बड़ी बात, एक रिक्त स्थान का इंपॉर्टेंट प्रश्न बता रहा हूं जिसके आने की पूरी संभावना है। क्या है, आपको कहा जाएगा कि किसी विलयन की कुल मोल अंश कितना है, किसी विलयन का कुल, कुल मोल अंश होगा, तो ध्यान रखना कितना होगा, हमेशा एक होगा। तो ये एक जो रिक्त स्थान में अपने को भरना होगा और एक नंबर अपने को दिला जाएगा। क्लियर हुई बात? तो इस प्रकार से ध्यान रखना कि ऐसे किसी भी विलयन का जो कुल मोल अंश होता है बच्चों, वो हमेशा ही हमेशा क्या होता है, एक होता है। ठीक है, चलिए ये मैंने रुमाल कहां रख दिया, हाँ चलो बेटो बच्चों अब अपने चलते हैं अपने नेक्स्ट मोल अंश के बाद नेक्स्ट जो एक टॉपिक आता है वो है पीपीएम। पीपीएम इसके दो तीन चार क्वेश्चन बता रहा हूं कैसे कैसे पूछे जाएंगे। पहली बात ये क्या होता है, ये होता है पार्ट्स पर मिलियन। इसका मतलब क्या होता है, 10 लाख में से, मतलब 10 की पावर 6, मतलब ये क्या है 10 लाख में से, ये बात ध्यान रख लेना। ठीक है, और किसी भी चीज को निकालना है तो आप क्या कहोगे, विलयन में उपस्थित किसी एक अवयव की मात्रा और बटा में विलयन की मात्रा, विलयन की कुल मात्रा, कुल मात्रा गुणा में 10 की पावर 6, तो ये आपके पास पीपीएम का सूत्र भी हो जाएगा। और लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात गौर करना जिसको आप छोड़ दोगे, क्या कि यदि विलयन में विलय की बहुत कम मात्रा उपस्थित हो ना, तो सांद्रता की कौन सी इकाई काम में ली जाती है? तो बच्चों ध्यान रखना कौन सी इकाई काम में ली जाती है, पीपीएम ली जाती है। आपसे पूछा जाएगा कि यदि, अच्छा बहुत कम मात्रा का मतलब कि जैसे वायुमंडल के अंदर प्रदूषकों की मात्रा है, समुद्री जल में ऑक्सीजन की मात्रा है, ये बहुत कम होती है, ऐसा भी पूछा जा सकता है। देखो क्वेश्चन देखो, आपको कहा गया कि यदि विलयन में विलय की बहुत कम मात्रा उपस्थित हो तो सांद्रता की कौन सी इकाई प्रयुक्त होती है, पीपीएम। वायुमंडल में प्रदूषकों की सांद्रता ज्ञात करने के लिए कौन सी इकाई प्रयुक्त होती है, पीपीएम, क्योंकि वहां भी प्रदूषक बहुत कम होते हैं। समुद्री जल में ऑक्सीजन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए सांद्रता, सांद्रता, कौन सांद्रता का कौन सा पद प्रयुक्त होता है, पीपीएम। क्लियर होगी बात? ठीक है, तो इस प्रकार का प्रश्न भी पूछा जा सकता है। फिर यह ध्यान रखना बच्चों कि ऐसा प्रश्न आ गया पेपर में, 15 पीपीएम को प्रतिशत में बदलो, या आपको कह दिया कि भैया 15 प्रतिशत को पीपीएम में बदलो, ये एक दो तरीके के प्रश्न सुन लो। 15 पीपीएम को प्रतिशत में बदलना है, 15 पीपीएम का मतलब क्या है, 15 है कितने में से, 10 लाख में से, तो ये लो जी 15 कितने में से, 10 लाख में से। प्रतिशत निकालना है गुणा में 100, काट दो, 15 गुणा में 10 की पावर माइनस चार प्रतिशत हो गया क्या बात, ठीक है। ये 4 बचा था, 10 की पावर 2 से 6 से में से 2 कट गई, ऊपर से क्या बच गई 4, 4 ऊपर की तो माइनस का 4, 15 इंटू दस की पावर माइनस चार प्रतिशत। प्रतिशत को पीपीएम में बदलना है, प्रतिशत का मतलब क्या है, 15 है कितने में से, 100 में से। पीपीएम में बदलना होता है तो 10 की पावर 6 से गुणा करते हैं, काट लो तो ये आ गया 15 गुणा में 10 की पावर 4 पीपीएम। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से ये बात अपने को ध्यान रखनी है। चलिए ये सांद्रता के सारे प्रकार हो गए आपके पास कंप्लीट। चलिए अब हम बात करते हैं ठोस की द्रव में विलेयता को लेकर के। ठोस की द्रव में विलेयता को लेकर के, तो उसके अंदर ध्यान रखना कि <clears throat> अपने पास एक प्रश्न आ जाता है कि जो ध्रुवीय समान समान को घोलता है, समान समान को घोलता है, इसका अभिप्राय है कि ध्रुवीय विलय ध्रुवीय विलायक में घुलेगा, अध्रुवीय विलय अध्रुवीय विलायक में घुलेगा। पूछा जाएगा क्यों, ठीक है, तो आपने लिखना है समान समान अंतर आणविक क्रिया के कारण, समान अंतर आणविक क्रिया के कारण, क्योंकि अगर ध्रुवीय है तो ध्रुवीय के साथ एक जैसी क्रिया होगी, अध्रुवीय की अध्रुवीय के साथ एक जैसी क्रिया होगी। तो ये एक बात नोट कर लेना। ठोस की द्रव में विलेयता पर एक और प्रश्न आता है बच्चों कि ठोस की द्रव में विलेयता पर जो है दाब का क्या प्रभाव पड़ता है, तो ध्यान रखना दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि ठोस और द्रव दोनों ही दाब के प्रति असंपीड्य होते हैं। ये बात भी आपसे, आपको रेगिस्तान में पूछ ले, अतिलघुत्तरात्मक में पूछ ले, तो आपको ये बात लिखनी है। ताप का क्या प्रभाव पड़ता है, ताप का, ठीक है, तो ताप का दो तरीके से प्रभाव पड़ता है। क्या पड़ता है कि भैया जब ठोस को किसी द्रव में घोला जाता है और वो विलयन बनता है, विलयन बनता है, तो क्या होता है बच्चों कि या तो अभिक्रिया उष्मा उष्मा क्षेपी होती है या फिर उष्मा उष्मा शोषी होती है, उष्मा शोषी होती है। ठीक है, तो बच्चों आप ध्यान दो कि जिसमें पहले से ही उष्मा निकल रही है, ठीक है, और उसको आप और ताप दे रहे हो तो भाई बात खराब हो रही है। इसका मतलब उसके अंदर ताप विलेयता के व्युत्क्रमानुपाती होगा। क्लियर होगी बात, आप समझ लें क्या कि भाई उष्माक्षेपी मतलब पहले से ही उष्मा निकल रही है और ताप दे रहे हो, मतलब ब्लास्ट होने वाला काम उल्टा हो रहा है। ठीक है, तो अगर मान लो जैसे गर्मी पड़ रही है, गर्मी में आपको कहे कि ले जी तुम तो ये अंगीठी के पास बैठ जा, नहीं बैठेंगे ना, क्यों? क्योंकि उल्टा हो रहा है काम, तो इसका मतलब वहां पे तो उलट जाएगा काम।
लेकिन ऊष्मा शोषी, ऊष्मा का अवशोषण हो रहा है भैया, पहले से ठंड पड़ रही है, ताप दोगे तो बढ़िया बात है, आगे की तरफ चलेगा काम। हाँ जी बिल्कुल, हम अंगीठी की तरफ जाएंगे, तो ये सही काम है। सही काम मतलब सीधा काम है, सीधा काम मतलब इसमें ताप जो है विलेयता के क्या होगा, ताप जो है विलेयता के क्या होगा, समानुपाती होगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके के ये जो है आपसे बिल्कुल उष्मा ताप ऊष्माशोषी अभिक्रिया में, मतलब ठोस को द्रव में घोलना, यदि एक ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया हो तो ताप और विलेयता में क्या संबंध होगा? भाई क्षेपी ताप दोनों ही, ताप के पास पहले से गर्मियों में अंगीठी के पास कौन जाता है भाई, उल्टा काम है, तो इसका मतलब व्युत्क्रमानुपाती है। यदि ठोस को द्रव में घोला जाए तो और ऊष्माशोषी प्रक्रिया हो तो ताप और विलेयता में क्या संबंध है? तो भैया फिर तो ताप विलेयता के क्या है, समानुपाती है, क्योंकि ठंड है और हम क्या कर रहे हैं, ऊष्मा अवशोषण हो रही है और हम ताप दे रहे हैं, तो बात ठीक है भाई, ये सीधा चलेगा। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं ठोस की द्रव में विलेयता के जितने प्रश्न थे, अब आप अगर पढ़ोगे तो दो घंटे में चैप्टर आपका फटाफट फटाफट हो जाएगा, ठीक है ना। तो यही हमारा मकसद है। इसके बाद जो गैस की द्रव में विलेयता है, गैस की द्रव में विलेयता है, उसको अपने को पढ़ना है। ध्यान रखना, एक तो किसी निश्चित आयतन के विलायक में द्रव में घुली हुई विलय गैस की मात्रा जो है ना, अवशोषण गुणांक से प्रदर्शित की जाती है। किससे प्रदर्शित की जाती है? अवशोषण गुणांक से, ठीक है ना। तो ये, ये एक बात ध्यान रख लेना, क्लियर। अब इसके बाद गैस की द्रव में विलेयता पर और क्या बात आ सकती है? गैस की द्रव में विलेयता पर हेनरी का नियम है भाई, हेनरी का नियम, हेनरी के नियम की सारी बातें मैं बताने जा रहा हूं, क्लियर। पहली बात तो हेनरी जो है वो कोल्ड ड्रिंक पीता है। क्या पीता है बच्चों? Cold drink. ध्यान रखना कि हेनरी कोल्ड ड्रिंक पीता है और जो राउल्ट है ना वो दारू पीता है, ये ध्यान रख लेना आप। क्या मतलब है कोल्ड ड्रिंक पीने का मतलब क्या है? कोल्ड ड्रिंक में क्या होता है? कोल्ड ड्रिंक में द्रव होता है और उसके अंदर गैस घुली होती है, द्रव होता है और उसमें गैस घुली होती है। तो हेनरी का नियम गैस के द्रव में विलयन में लगता है, ठीक है। तो ये बात अपने को एक बात क्लियर कर देगी। अब अपने पास हेनरी का नियम है क्या? जब हमने समझाया था, पूरा लेसन आपने पढ़ा है तो उसमें बहुत सारी बातें करी है, लेकिन मैं यहां पर दो चार पांच लाइनों के अंदर सारी सारा हेनरी का नियम समेट रहा हूं। क्या करना है? हेनरी का नियम क्या है कि किसी द्रव में घुली हुई गैस के मोल अंश एक्स ए उस गैस के आंशिक दाब के पी ए के समानुपाती होता है, बस, ठीक है। आपने पहली तो बात, हेनरी क्या पीता है? कोल्ड ड्रिंक, मतलब गैस का द्रव में विलयन है। तो किसी द्रव में घुली हुई गैस के मोल अंश उस गैस के आंशिक दाब के समानुपाती होता है, मतलब P A is directly proportional to X A. अब P A is equal to K H X A, K H Henry नियतांक है, ठीक है। नियम भी हो गया, सूत्र भी हो गया।
ठीक है, अब आपको क्या कहना है, एक और बात समझनी है कि ये जो घुली हुई गैस की मात्रा है, मोल अंश है मतलब घुली हुई गैस की मात्रा है, तो ये जो अगर मैं इधर ले आऊं तो ये के एच बराबर हो गया पी ए बटा में एक्स ए, मतलब हेनरी का जो नियतांक होता है ना वो विलेयता के व्युत्क्रमानुपाती होता है, उल्टा है बेटे, उल्टा है। तो आपको एक प्रश्न देगा, क्योंकि एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है, तो आपको देगा कि के एच का मान O2 के लिए इतना है, N2 के लिए इतना है, तो बताओ कौन सी गैस ज्यादा घुलेगी। तो भैया कि जिसके लिए के एच का मान कम होगा वो गैस ज्यादा घुलेगी, ठीक है, जिसके लिए के एच का मान ज्यादा होगा वो गैस जो है वो कम घुलेगी। तो इसके अंदर O2 gas ज्यादा घुलती है, इसका मतलब इसके लिए के एच का मान कम है। N2 gas जो है वो कम घुलती है, इसका मतलब के एच का मान इसके लिए क्या है, ज्यादा है, उल्टा होता है। तो ये बात भी अपने को हेनरी के नियम में समझनी है। क्लियर होगी बात। अब फिर जो है एक आता है एनॉक्सिया रोग और एक आता है बैंड रोग। एनॉक्सिया रोग और बैंड रोग। एनॉक्सिया रोग किसको होता है? जो पहाड़ों पर चढ़ते हैं, पहाड़ जो क्लाइंबर्स होते हैं, ठीक है, और पर्वतारोहियों को ये रोग होता है। जैसे जैसे ऊपर जाते हैं वायु का दाब कम होता रहता है, वायु विरल होती रहती है, ऑक्सीजन का दाब कम होता रहता है, ऑक्सीजन रक्त में कम घुलती है, इसलिए हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इसको हम एनॉक्सिया रोग कहते हैं। क्लियर। इससे उल्टी आती है, सोचने समझने की क्षमता कम हो जाती है। बैंड रोग किसको होता है? एनॉक्सिया ऊपर, बैंड नीचे, नीचे गिरोगे तो बैंड बजेगा, ठीक है ना। तो क्या होगा कि भैया अगर कोई समुद्र में जाता है, गोताखोर होता है, वो जैसे नीचे जाता है नाइट्रोजन गैस रक्त में ज्यादा घुल जाती है, एकदम से ऊपर आता है तो वो घुली हुई गैस क्या होती है, शरीर से बाहर आती है, तो नलियों में बुलबुले बन जाते हैं। उस रोग को हम कौन सा रोग कहते हैं बच्चों? बैंड रोग कहते हैं। क्लियर। तो ये दोनों रोग हो जाएंगे। और हेनरी का नियम, हेनरी के नियम की सीमाएं क्या है, हेनरी के नियम की सीमाएं क्या है? तो ध्यान रखना बच्चों कि हेनरी के नियम की सीमा यह है कि भाई दाब, एक तो <clears throat> अपने पास दाब बहुत, दाब बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए और ताप बहुत कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है ये हेनरी के नियम की सीमाएं हैं, तो ये भी अपने को ध्यान रखना है। एक मेन इंपॉर्टेंट सीमा ये है कि जो गैस आप द्रव में घोल रहे हो वो गैस उस द्रव के साथ जाकर के अभिक्रिया नहीं करनी चाहिए। तो ये हेनरी के नियम की जो है वो कमियां हैं। हेनरी का नियम हो गया कंप्लीट। क्लियर। तो इसमें से आपको छोटे छोटे क्वेश्चन, मेरे को लगता है इसमें लघुत्तरात्मक और अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चन बढ़ने की ज्यादा संभावना है हेनरी के नियम में से। क्लियर। और ये अगर रेगिस्तान पूछा जाएगा तो आपसे यूं पूछा जाएगा कि भैया हेनरी के नियम अनुसार, किसी विलयन में घुली हुई गैस के मोल अंश उस गैस के के समानुपाती होती है, तो आंशिक दाब के समानुपाती होती है। ये पी ए जो है वो आंशिक दाब है, ध्यान रखना, आंशिक वाष्प दाब नहीं, आंशिक दाब है। क्लियर होगी बात? तो इस तरीके से हेनरी का नियम भी हुआ कंप्लीट। एक बात ध्यान रख लेना कि गैस की द्रव में विलेयता पर ताप का जो प्रभाव है वो हमेशा और हमेशा जो है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है ना। जब भी गैस द्रव में घुलती है और विलयन बनता है तो ये हमेशा ही प्रक्रिया ऊष्माक्षेपी होती है, इसमें हमेशा ऊष्मा निकलती है, मतलब ये अभिक्रिया हमेशा ही क्या होगी, ऊष्माक्षेपी होगी। अगर ऊष्माक्षेपी होगी तो फिर ताप विलेयता के क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा। अरे किसी द्रव को उबालते हो तो उसमें घुली हुई गैसें बाहर निकल जाती है ना, ठीक है, तो वही कंसेप्ट यहां पर काम में आएगा। चलिए इसके अंदर जो है आपको एक बात ये ध्यान रखना है कि एक प्रश्न है भैया एनसीईआरटी बुक के अंदर कहा जाता है कि दुर्गंध युक्त द्रव को दुर्गंध रहित बनाने के लिए आप क्या करोगे, तो जो दुर्गंध युक्त द्रव है ना उसका हम ताप बढ़ाएंगे जिससे विलेयता कम हो जाएगी और गैसें जो दुर्गंध वाली गैसें हैं वो बाहर निकल जाएंगी। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से ये भी हमारे पास हेनरी का नियम हो गया। चलिए इसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारे पास आ गया बच्चों, क्या <clears throat> Henry के बाद अपने पास आता है राउल्ट का नियम। राउल्ट का नियम, ये लो इसकी भी बात अपने हर, हर साथ के साथ कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो राउल्ट है वो क्या पीता है बच्चों, दारू पीता है। कैसे दारू पीता है कि भाई ये आपके पास कैसे ये, ये जो है वो शराब है या ये पानी है और इसके अंदर क्या मिला दी, शराब। ठीक है, तो ये क्या हो गया, द्रव का द्रव में विलयन। जब द्रव के अंदर द्रव घुला है ना, ठीक है, तो आपके पास पैक बनाया, दारू डाली, उसमें पानी डाला, तो दोनों ही द्रव है, तो द्रव के द्रव में विलयन होता है तो राउल्ट का नियम लागू होता है। ठीक है, और दोनों ही अब इसके अंदर क्या कहता है राउल्ट का नियम, कहता है भैया किसी वाष्पशील, किसी द्रव द्रव विलयन में वाष्पशील अवयव का आंशिक वाष्प दाब उस अवयव के मोल अंश के समानुपाती होता है। ठीक है, और इसके अंदर पी ए बराबर हो जाएगा P A naught X A, P B समानुपाती होता है एक्स बी के और बराबर का निशान लगाओगे P B naught X B आ जाएगा, वो एक अलग बात है। राउल्ट का नियम हो गया कंप्लीट। अब इसके अंदर ध्यान देना बच्चों कि जो राउल्ट का नियम होता है इसके अंदर इसके आधार पर विलयनों को दो भागों में बांटा गया हुआ है। ठीक है, एक हमारे पास है आदर्श विलयन और एक है अनादर्श विलयन। तो इधर ध्यान दे दें, आपके पास एक कौन सा विलयन है, आदर्श विलयन, और एक कौन सा विलयन है, अनादर्श विलयन। ठीक है, आदर्श विलयन कौन सा होता है, जो प्रत्येक ताप, ये बात समझ लेना, प्रत्येक ताप व सांद्रता पर राउल्ट के नियम की पालना करे, वो तो आदर्श विलयन है। पालना करने का मतलब पी ए बराबर P A naught X A, ठीक है, तो ये तो राउल्ट के नियम की पालना कर रहा है, इसका मतलब आदर्श विलयन है। और इसके अंदर आयतन परिवर्तन शून्य होता है, एंथैल्पी परिवर्तन शून्य होता है, बंध की प्रबलता बराबर होती है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये तो आदर्श विलयन है। अनादर्श विलयन में राउल्ट के नियम की प्रत्येक ताप और सांद्रता पर पालना नहीं होती, मतलब पी ए बराबर P A naught X A नहीं होता। अगर ये नहीं होता तो इसमें आयतन परिवर्तन भी शून्य नहीं होता, एंथैल्पी परिवर्तन भी शून्य नहीं होता, और ये बंध की प्रबलताएं भी जो है वो बराबर ए बी का बंध और ए ए का बंध ये बराबर प्रबलता के नहीं होते। आदर्श विलयन का अगर उदाहरण पूछा जाए तो जो एक जैसे प्रकृति के और लगभग समान अणुभार के जो तत्व होंगे, यौगिक जो होंगे, वो राउल्ट के नियम की आप पालना करेंगे और आदर्श विलयन होंगे। जैसे मैंने कह दिया हेक्सेन और हेप्टेन, हेक्सेन प्लस हेप्टेन का विलयन, अरे दोनों ही हाइड्रोकार्बन है, एक में छह कार्बन है, एक में सात कार्बन है, तो भैया ये आदर्श विलयन होगा। बेंजीन, बेंजीन प्लस टोल्यूइन, ठीक है, दोनों में एक कार्बन का अंतर है, बाकी दोनों एक जैसे हैं, तो ये दोनों ही आदर्श विलयन के उदाहरण हैं। क्लोरोबेंजीन, क्लोरोहेक्सेन और क्लोरोहेप्टेन दोनों एक जैसे हैं, तो ये आदर्श विलयन हो जाएंगे। अनादर्श विलयन में अलग अलग, जैसे जल प्लस एल्कोहल, भाई दोनों की प्रकृति अलग अलग है तो अनादर्श विलयन। क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन, दोनों की प्रकृति अलग अलग है तो अनादर्श विलयन। क्लियर होगी बात? चलिए अब हम बात क्या कर रहे हैं कि हमने कहा कि अनादर्श विलयन में पी ए बराबर नहीं होता P A naught X A के। अरे बच्चों अगर बराबर नहीं होता तो क्या होगा, या तो पी ए ज्यादा होगा P A naught X A से, या फिर पी ए कम होगा P A naught X A से। अगर ज्यादा होगा तो हम उसको धनात्मक विचलन वाले अनादर्श विलयन कहेंगे, कम होगा तो हम उसको ऋणात्मक विचलन वाले अनादर्श विलयन कहेंगे। ठीक है, ज्यादा वालों में सारी चीजें ज्यादा ही होगी, आयतन भी ज्यादा होगा, एंथैल्पी परिवर्तन भी ज्यादा होगा, बंध की प्रबलता जो है वो उल्टी होती है कि विलयन में बंध जो है वो कमजोर होंगे किसके तुलना में, विलायक विलायक और विलय विलय के बंध की तुलना में इसमें बंध जो है वो कमजोर होंगे किसमें, विलयन में। ये बात ध्यान रखना। ऋणात्मक में सारा कम होगा, आयतन परिवर्तन भी जो है जीरो से कम होगा, एंथैल्पी परिवर्तन भी जीरो से कम होगा, ये अपने को ध्यान में रखना है। तो ये हो गया भाई धनात्मक और ऋणात्मक विचलन। धनात्मक विचलन वाले का उदाहरण है जल प्लस एल्कोहल, ऋणात्मक विचलन वाले का उदाहरण है क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन। ठीक है, तो एक चीज और ये वाला क्वेश्चन एक पूछा जाता, जाता होता है कि जल का अल्कोहल में विलयन राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है, क्यों? तो आप बता देना कि जल और अल्कोहल में बंध जो है वो कमजोर होता है।
ठीक है, धनात्मक में बंध कमजोर बनाना है विलयन में, विलयन में, क्लियर है ना। और ऋणात्मक विचलन में जो क्लोरोफॉर्म और एसीटोन का बंध जो है वो विलयन में मजबूत हो जाता है, इसलिए ये ऋणात्मक विलयन विचलन प्रदर्शित करता है। तो इसलिए ये लो जी, आदर्श अनादर्श विलयन, धनात्मक विचलन, ऋणात्मक विचलन सब हो गया अपना कंप्लीट। चलिए इसके बाद अपने पास नेक्स्ट है। हाँ, हो सकता है समय आपका थोड़ा सा ज्यादा लग रहा है, लेकिन आप यूं देख लें कि भाई आपको फायदा हो रहा है या नहीं हो रहा। इसके बाद आप कितनी देर में चैप्टर पढ़ लेंगे ये मेरे को जरूर बताना आप। चलिए <clears throat> अब अपने पास एक ध्यान रखना, एक आता है स्थिर क्वाथी, स्थिर क्वाथी मिश्रण, स्थिर क्वाथी मिश्रण कैसे याद करना है कि भैया ये विलयन है, इस विलयन का वाष्प परा, ये विलयन परावस्था है और ये है वाष्प परावस्था। तो वो विलयन जिसके विलयन परावस्था और वाष्प परावस्था में संगठन एक समान रहे, संगठन कैसा रहे बच्चों, एक समान, और साथ में क्वथनांक क्या रहे, क्वथनांक रहे स्थिर, उसको हम स्थिर क्वाथी मिश्रण कहते हैं। ध्यान रखना, इसको ऐसे करके भी लिख देगा, एजियोट्रॉप्स किसको कहते हैं, ऐसे करके भी लिख देगा। तो एजियोट्रॉप और स्थिर क्वाथी मिश्रण एक ही होता है। क्या कहेगा कि किसे कहते हैं, तो वह मिश्रण जिसका विलयन और वाष्प परावस्था में संगठन एक समान होता है और क्वथनांक स्थिर होता है, स्थिर क्वाथी बोल रहा है ना, तो क्वथनांक स्थिर होता है उसे स्थिर क्वाथी मिश्रण कहते हैं। ये दो प्रकार का होता है, एक तो होता है अधिकतम क्वथनांकी, अधिकतम क्वथनांकी, और एक होता है न्यूनतम क्वथनांकी, न्यूनतम क्वथनांकी। आगे स्थिर क्वाथी मिश्रण, स्थिर क्वाथी मिश्रण। अधिकतम क्वथनांकी मतलब क्वथनांक अधिक होगा, लेकिन किसका, विलयन का। मान लो कोई विलय मिलाया, किसमें मिलाया, विलायक में, और क्या बन गया, विलयन। तो भैया अगर इस विलयन का क्वथनांक विलय और विलायक से ज्यादा हो तो उसे अपने अधिकतम क्वथनांक की स्थिर क्वाथी मिश्रण कहते हैं। और यदि विलय और विलायक से विलयन का क्वथनांक कम हो, न्यूनतम मतलब कम हो, इन दोनों से इसका क्वथनांक कम हो, तो इसको अपने कहते हैं न्यूनतम क्वथनांक की स्थिर क्वाथी मिश्रण। ठीक है, तो आपके पास सिंपल सी बात है, स्थिर क्वाथी बोल रहा है तो स्थिर एक परिभाषा कैसे लिखनी है, क्योंकि हम क्वेश्चन और आंसर को हिट कर रहे हैं, इसलिए इस बात को जरूर समझना है। क्या कहना है, अधिकतम क्वथनांक स्थिर क्वाथी मिश्रण, वह विलयन जिसका क्वथनांक स्थिर हो लेकिन उसका क्वथनांक विलय और विलायक से ज्यादा हो, तो उसे हम अधिकतम क्वथनांक की स्थिर क्वाथी मिश्रण कहते हैं। क्लियर हो रही बात। फिर न्यूनतम क्वथनांक की स्थिर क्वाथी मिश्रण कि वह विलयन जिसका क्वथनांक स्थिर हो, वह मिश्रण जिसका क्वथनांक स्थिर हो लेकिन विलय और विलायक से जिसका क्वथनांक क्या हो, कम हो, तो उसको अपने न्यूनतम क्वथनांक की स्थिर क्वाथी मिश्रण कहते हैं। तो इस प्रकार से यह बात भी हो गई है कंप्लीट।
चलिए भाई अब आ जाओ आप next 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 next, बस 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 पांच सात दस मिनट और लगेंगे और ये पूरा का पूरा चैप्टर आपको आ, समझ में आ जाएगा। लास्ट बात अपने नेक्स्ट बात अपने कर रहे हैं, क्या अणुसंख्य गुणधर्म, अणुसंख्य गुणधर्म बच्चों क्या अणुसंख्य गुणधर्म की परिभाषा में क्या आएगा कि विलयन के वे गुणधर्म जो कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं, किस पर? कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं, प्रकृति पर निर्भर नहीं करते। रिक्त स्थान वाला प्रश्न, अणुसंख्य गुणधर्म विलयन में उपस्थित कण के पर निर्भर करते हैं, डैश के पर निर्भर करते हैं, डैश के पर निर्भर नहीं करते। तो कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं, प्रकृति पर निर्भर नहीं करते। तो ऐसा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, रिक्त स्थान वाला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। फिर चलो आगे कि अणुसंख्य गुणधर्म है कौन कौन से, तो आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन, क्वथनांक उन्नयन, हिमांक अवनमन, तो ये कई सारे हैं। तो बच्चों मैं ऐसे करता हूं कि इन दोनों ती, तीन को मैं एक साथ ले लेता हूं कि एक तो है आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन, ठीक है, क्वथनांक उन्नयन। मैं ऐसे लिख रहा हूं क्योंकि आपने पहले पढ़ा हुआ है, इसलिए मेरे को साफ साफ लिखने की जरूरत नहीं है, आपको पता है पहले से, ठीक है। ये तीन चीजें हैं। आपने क्या करना है बच्चों, आपने इन तीनों के लिए एक बात ध्यान रख लो, इन तीनों के लिए ये आपके पास वाष्पशील विलायक होगा। ये क्या होगा बच्चों, एक कंटेनर है जिसके अंदर क्या है, वाष्पशील विलायक होगा। ये एक लाइन याद कर लो, सारे याद हो जाएंगे। और इसके अंदर आपको मिलाना है अवाष्पशील विलय, अवाष्पशील विलय, और बढ़ना क्या है बच्चों, विलय। बस इतनी बात ध्यान रख सकते हो। वाष्पशील विलायक में क्या मिलाना है, अवाष्पशील विलय मिलाना है। बस इतनी बात ध्यान रखो, तीनों की परिभाषा बन गई। क्या वाष्प दाब अवनमन की परिभाषा मैं पहले बता रहा हूं, देखो आपेक्षिक छोड़ रहा हूं, आप वाष्प दाब अवनमन की परिभाषा बता रहा हूं। क्या होगी वाष्प दाब अवनमन की परिभाषा? कि वाष्पशील विलायक में अवाष्पशील विलय मिला देने पर विलयन में वाष्प दाब कम हो जाता है, इसे हम वाष्प दाब अवनमन कहते हैं। क्वथनांक उन्नयन की क्या परिभाषा हो जाएगी? वाष्पशील विलायक में, याद कर लो, वाष्पशील विलायक में अवाष्पशील विलय मिलाने पर विलयन का क्वथनांक बढ़ जाता है। क्वथनांक उन्नयन, उन्नयन मतलब बढ़ना, क्या क्वथनांक, क्वथनांक बढ़ जाता है, इसे हम क्वथनांक उन्नयन कहते हैं। और अवाष्प, वाष्पशील विलय में, विलायक में अवाष्पशील विलय मिलाने पर विलयन का हिमांक घट जाता है, हिमांक अवनमन है ये, हिमांक अवनमन, तो हिमांक घट जाता है, इसको हिमांक अवनमन कहते हैं। क्लियर होगी बात? ठीक है, तो ध्यान रखो। अब अपने पास क्या है, कि जो वाष्प दाब अवनमन, जो वाष्प दाब अवनमन है डेल पी, ये भी मोललता के समानुपाती है, ठीक है। और जो क्वथनांक उन्नयन है डेल्टा टी बी, ये भी मोललता के समानुपाती है। हिमांक अवनमन डेल्टा टी एफ, ये भी मोललता के समानुपाती है, ठीक है बच्चों। इसकी बात अपने अलग से कर सकते हैं कि जो वाष्प आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन होता है ना, वो वाष्प दाब अवनमन में शुद्ध विलायक के वाष्प दाब का भाग दे दें तो ये आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन होता है, ठीक है। और ये बात अपने को ध्यान रखनी है, और ये ध्यान रखना ये विलय के मोल अंश के बराबर होता है, ये ध्यान रख लेना बस। अब इसके अंदर आ जाओ कि यहां पर क्वथनांक उन्नयन में समानुपाती के निशान हटाओ, डेल्टा टी बी बराबर के बी इंटू एम, के बी आ गया, और यहां पे क्या आ जाएगा, समानुपाती के निशान हटाओगे तो के एफ इंटू एम आ जाएगा, ठीक है। अब अपने पास यहां पर मोललता के अगर आपको सूत्र आता है तो ये पूरा सूत्र बन जाएगा क्या, के बी। मोललता का सूत्र क्या होता है, विलय का, विलय की ग्रामों में मात्रा, विलय की ग्रामों में मात्रा, विलय का अणुभार गुणा में विलायक का भार, अगर ये ग्राम में है तो ऊपर आ जाएगा हजार, तो ये लो ये फॉर्मूला बन गया। और इसी के अंदर अगर ये बनाना चाहो तो यही वाला बस एम की वैल्यू रख दो, फॉर्मूला ये बन जाएगा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बता रहा हूं क्योंकि छोटे प्रश्नों की भरमार रहने वाली है, इसलिए के बी और के एफ की जो परिभाषा है ना, ये पेपर में पूछी जा सकती है। ये के बी होता क्या है, ये है भैया मोलल, मोलल उन्नयन स्थिरांक, उन्नयन स्थिरांक, जिसको हम एबुलोस्कोपिक स्थिरांक भी कहते हैं, एबुलोस्कोपिक स्थिरांक, ठीक है। और इसको अपने के एफ को अपने कहते हैं मोलल, मोलल अवनमन स्थिरांक या फिर क्रायोस्कोपिक स्थिरांक, क्रायोस्कोपिक स्थिरांक, ठीक है बच्चों। तो इस प्रकार से दो आपके ये परिभाषाएं पूछी जा सकती है। बनानी कैसे है, बनेगी परिभाषा कैसे बनेगी कि अगर आपको कहा गया मोलल उन्नयन स्थिरांक किसे कहते हैं, तो भाई आप कहोगे हजार ग्राम। अब जब मोलल वर्ड कह दिया या स्थिरांक की बात आ गई तो मात्राएं निश्चित करनी पड़ेगी। ये वाष्पशील विलायक कितना लेना है, वाष्पशील विलायक लेना है हजार ग्राम। कितना लेना है, हजार ग्राम लेना है। और अवाष्पशील विलय कितना लेना है, एक मोल लेना है। तो आप कहोगे हजार ग्राम वाष्पशील विलायक में एक मोल अवाष्पशील विलय मिलाने पर जितना क्वथनांक में उन्नयन होता है उसे मोलल उन्नयन स्थिरांक या एबुलोस्कोपिक स्थिरांक कहते हैं। याद हुआ? चलिए क्रायोस्कोपिक करके देखते हैं या फिर मोलल अवनमन स्थिरांक करके देखते हैं। हमने क्या किया, हमने कहा कि हजार ग्राम वाष्पशील विलायक में एक मोल अवाष्पशील विलय मिलाने पर हिमांक में जितनी कमी होती है उसको मोलल अवनमन स्थिरांक कहते हैं या क्रायोस्कोपिक स्थिरांक कहते हैं। अवनमन घटना, उन्नयन बढ़ना।
ठीक है, मात्रा निश्चित कर लो। विलायक के वाष्पशील विलायक कितना होना चाहिए? 1000 ग्राम। अवाष्पशील विलायक कितना होना चाहिए? 1 मोल। क्या क्लियर हुई बात? ठीक है, तो इस प्रकार से जो है ये सारे प्रश्न जो है इनके हम कर लेंगे। अणु भार निकालना होता है तो तिरछा गुणा कर लेना, एमबी इधर लेना, डेल्टा डीवी इधर ले आना। न्यूमेरिकल भी करना पड़ सकता है तो इनके जो है मान रख देना, कैलकुलेशन हो ना हो मान जरूर रखना। कैलकुलेशन सॉल्व होती नजर आए तो वहीं कर लेनी है, नहीं नजर आए तो पेपर खत्म होने के बाद में करनी है, ज्यादा टाइम नहीं खर-, खर-, खराब करना। कहीं ऐसा ना हो कि कैलकुलेशन के चक्कर में आप पूरा का पूरा पीछे के जो क्वेश्चंस हैं वो छोड़ दें, वो नहीं कर छोड़ने, ठीक है, तो मान जरूर रख लेने हैं आपको। चलिए इसके बाद एक रह गया परासरण दाब, ठीक है, परासरण दाब। देखो परासरण, पहले तो परासरण होता क्या है? परासरण होता है कि ये मैंने बना दी अर्धपारगम्य झिल्ली, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन या अर्धपारगम्य झिल्ली किसे कहते हैं? जिसमें से विलायक के कण आ जा सके। किसके? विलायक के कण आ जा सके, विलाय, विलय के कण ना आ जा सके, उसे अपने अर्धपारगम्य झिल्ली कहते हैं, ठीक है। ध्यान रखना, अगर यहां पर विलयन की, विलायक की बात करें, विलायक की, तो उच्च सांद्रता से, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर, विलायक की निम्न सांद्रता की ओर जाता है अर्धपारगम्य झिल्ली से, उसे हम परासरण कहते हैं, ठीक है। विलायक अपनी उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर अर्धपारगम्य से झिल्ली से होकर के जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? परासरण कहते हैं। लेकिन अगर यही बात हम विलयन को लेकर के कहें, ठीक है, विलयन को लेकर के, तो आपने यहां पर ध्यान रखना, ये होगी इधर निम्न सांद्रता का विलयन, निम्न सांद्रता का विलयन, और इधर क्या होगा? उच्च सांद्रता का, सांद्रता का विलयन, ठीक है। जाएगा कौन? विलायक। आप कहोगे कि जब विलायक विलयन की निम्न सांद्रता से विलयन की उच्च सांद्रता की ओर अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर के जाए तो उसे हम परासरण कहते हैं। क्लियर होगी बात? ठीक है, तो अगर विलयन की बात करेंगे तो ध्यान रखना निम्न से उच्च होगा, ऊपर वाला चाहे आप छोड़ दो, ऊपर वाला समझाने के लिए होता है, ठीक है। विलयन कौन सा होना चाहिए? निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर जाएगा कौन? विलायक। किससे जाएगा? अर्धपारगम्य झिल्ली से जाएगा, तो उसे हम परासरण कहेंगे। अब ध्यान रखना कि अगर विलायक इधर से इधर आ रहा है और हम ऊपर से दाब लगा दें तो विलायक के परासरण की क्रिया को हम रोक दें, तो जितना दाब लगाना पड़ रहा है उस दाब को हम परासरण दाब कहते हैं। तो वह दाब जो विलायक के अर्धपारगम्य झिल्ली से आने को रोक दे या परासरण की क्रिया, वह दाब जो परासरण की क्रिया को रोक दे उसे हम परासरण दाब कहते हैं। वह दाब जो परासरण की क्रिया को रोक दे उसे परासरण दाब कहते हैं।
क्लियर? और अगर परासरण दाब से अधिक दाब लगा दिया जाएगा तो विलायक जो है उच्च सांद्रता से विलयन, उच्च सांद्रता के विलयन से निम्न सांद्रता के विलयन की ओर जाने लग जाएगा, उल्टा जाने लग जाएगा। इसे हम व्युत्क्रम परासरण कहेंगे। क्या कहेंगे? व्युत्क्रम परासरण। तो व्युत्क्रम परासरण कब होता है? जब परासरण दाब से अधिक दाब लगा दिया जाए और विलयन जाने किधर लग जाता है? उच्च सांद्रता के विलयन से निम्न सांद्रता के विलयन की ओर विलायक जाने लग जाता है अर्धपारगम्य झिल्ली से। इसको हम व्युत्क्रम परासरण कहते हैं। ठीक है बच्चों, और इसी के आधार पर विलयन के तीन प्रकार हैं। एक प्रश्न आता होता है बड़ा ही शानदार, ये लो ये लो। एक आरबीसी होती है, लाल रक्त कणिका, आरबीसी लाल रक्त कणिका, इसके अंदर विलयन की सांद्रता जो होती है ना वो पॉइंट नौ प्रतिशत होती है, पॉइंट नौ प्रतिशत। ठीक है, तो क्या होता है कि अब अगर मैं इस लाल रक्त कणिका को क्या करूं, NaCl के विलयन में रख रहा हूं, NaCl, ये NaCl का विलयन है, यहां पर भी NaCl का विलयन है और NaCl का विलयन है। इसको इसके अंदर भी लाल रक्त कणिका रख दी, इसके में लाल रक्त कणिका रख दी। ठीक है, अब इसमें बाहर वाले विलयन की सांद्रता जो है वो पॉइंट पांच प्रतिशत है, इसकी पॉइंट नौ प्रतिशत है और इसके अंदर एक प्रतिशत है। अंदर वाली तो पॉइंट नौ है ही है, अंदर वाली तो पॉइंट नौ है। ठीक है, तो अब क्या हो गया कि बाहर वाले अंदर वाले विलयन की सांद्रता पॉइंट नौ, बाहर वाले की पॉइंट पांच, तो बाहर वाले विलयन की सांद्रता कम है ना, तो इस विलयन को हम कहेंगे अल्प परासारी विलयन, अल्प परासारी विलयन। बाहर वाले और अंदर वाले दोनों की पॉइंट नौ पॉइंट नौ है, तो इसको हम कहेंगे समपरासारी विलयन। और बाहर वाला एक है, अंदर वाला पॉइंट नौ है, तो बाहर वाले की ज्यादा है, तो अति परासारी विलयन, अति परासारी विलयन। ध्यान रखें, अल्प का मतलब कम, अति का मतलब ज्यादा, सम का मतलब बराबर, लेकिन ये कम क्या, बाहर वाले विलयन की सांद्रता, अति क्या, बाहर वाले विलयन की सांद्रता, ये ध्यान रखना है। ठीक है, तो अब ऐसा जब हम करेंगे बच्चों तो बाहर वाले विलयन की सांद्रता कम है, अंदर वाले की ज्यादा है। हमने कहा परासरण में कम सांद्रता से अधिक सांद्रता के विलयन की ओर जाता है विलायक, तो ये बाहर से अंदर की ओर जाने लग जाएगा विलायक, और कोशिका जो है वो फूल जाएगी। अंदर जा रहा है विलयन, इसको हम अंतःपरासरण कहेंगे, इसमें अंतःपरासरण हो जाता है, कोशिका फूल जाती है। क्लियर? इसमें ना अंतःपरासरण होगा ना बाह्य परासरण होगा, क्योंकि दोनों तरफ सांद्रताएं बराबर हैं। और अति परासारी विलयन में क्या होगा कि भाई बाहर सांद्रता ज्यादा है, अंदर कम है, तो पानी जो है अंदर से निकल करके बाहर आ जाएगा। अधिक से कम की ओर, अधिक विलयन सांद्रता के विलयन से कम सांद्रता के विलयन की ओर विलायक जाता है, तो पानी जो है बाहर निकल जाएगा, वो इसको हम कहेंगे बाह्य परासरण, और कोशिका जो है वो पिचक जाएगी। क्लियर? तो आपके पास ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हुआ करता होता है, क्या होता है जब लाल रक्त कणिका को पॉइंट पांच प्रतिशत सांद्रता के विलयन में रखा जाता है, पॉइंट नौ प्रतिशत सांद्रता के विलयन में रखा जाता है, एक प्रतिशत सांद्रता के विलयन में रखा जाता है। इसमें कोशिका फूल जाएगी, इसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसमें कोशिका पिचक जाएगी। क्लियर? तो इस तरीके के प्रश्न हमसे पूछे जाते हैं।
चलिए भाई, इस तरीके से परासरण की बात भी हो गई कंप्लीट। जो व्युत्क्रम परासरण है इसका उपयोग समुद्री जल के विलवणीकरण में किया जाता है, तो ये बात भी अपने ध्यान रखना। लास्ट टॉपिक आ गया है वांट हाफ गुणांक, जिसको हम आयोटा से प्रदर्शित करते हैं। आयोटा क्या होता है बच्चों? प्रेक्षित अणुसंख्य गुणधर्म, प्रेक्षित अणुसंख्य गुणधर्म बटा में सैद्धांतिक अणुसंख्य गुणधर्म जो है का अनुपात वांट हाफ गुणांक कहलाता है। प्रेक्षित बटा में सैद्धांतिक अणुसंख्य गुणधर्म की बात अपने कर रहे हैं। लेकिन अगर मोलर द्रव्यमान की करेंगे तो वो उल्टा हो जाएगा, क्योंकि वो व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो वो हो जाएगा सैद्धांतिक बटा में प्रेक्षित, बाकी सारा का सारा वही रहेगा। क्लियर है? ये ध्यान रखना कि ये कब होता है, जब असामान्य मोलर द्रव्यमान हो, मतलब विलय को विलयन के अंदर डालें और विलय या तो जाकर के टूट जाए या जुड़ जाए, तब ये काम में आता है। तो इसलिए वांट हाफ गुणांक की वियोजन की मात्रा, वियो, वियोजन, वियोजन की मात्रा मतलब विलय जाकर के विलयन में जाकर के टूट जाए, तो वियोजन की मात्रा के साथ जो इसका संबंध है, मतलब अल्फा के साथ जो संबंध है वांट हाफ गुणांक का, वो आपको अलग से याद रख लेना है। अल्फा बराबर होता है iota minus one N minus one बटा में एन माइनस वन। ये तो वियोजन की मात्रा और संगुणन के, के साथ, सॉरी वियोजन की मात्रा और वांट हाफ गुणांक में संबंध तो ये है। एन क्या है कि जितने अणु वियोजित होते हैं, मान लो एक डाले अंदर जाके चार हो गए तो एन का मान चार है। क्लियर? इसी प्रकार से संगुणन की मात्रा के साथ में इसका क्या संबंध है, संगुणन की मात्रा के साथ में अल्फा ही मान रहे हैं, अल्फा अब है हमारे पास संगुणन की मात्रा, और ये होता है वन माइनस आयोटा और बटा में वन माइनस एन ऊपर एन से गुणा हो जाएगा। ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजिंग है कि भाई अपने पास ये तो रहेगा आयोटा माइनस वन ही, iota minus one, one minus N गुणा में एन। ये जो है एन यहां पर क्या है, एन जितने अणु संगुणित होते हैं, मान लो चार अणु संगुणित होते हैं, एक, एक अणु बना लेते हैं तो चार हो जाएगा, दो अणु मिलकर के एक अणु बनाता है तो एन का मान दो हो जाएगा। तो ये बात अपने को ध्यान रखनी है, ठीक है। तो <clears throat> चलिए, तो ये दोनों फॉर्मूले भी आपको याद करने हैं। एक और लास्ट और लास्ट न्यूमेरिकल मैं आपको बता रहा हूं, क्या होगा कि आपको कहा जाएगा कि निम्न को वांट हाफ गुणांक के मान के बढ़ते क्रम में लिखिए, और ऐसे लिख दिया जाएगा point two M N A C L, point two M B A C L two, और यहां पर point one B A M N B A C L two, और कह देगा point two M A L C L three, ठीक है। तो इनको कहेगा कि वांट हाफ गुणांक के मान के बढ़ते क्रम में रखो। तो आपको क्या करना है, आपने देखना है कि एक एन है एक सी एल है और आगे पॉइंट दो है, पॉइंट पॉइंट सारों में है तो इसको दो ही मान लो, दो ये दो ये गुणा किया कितना आ गया चार।
ठीक है, एक बी ए दो सी एल कितने हो गए? तीन, भाग्य कितना है? एक, गुणा किया कितना आ गया? तीन। एक एल तीन सी एल, टोटल कितने हो गए? चार, चार को दो से गुणा किया कितना आ गया? आठ। ठीक है, तो अब अपने को क्या करना है, इनको बढ़ते क्रम में लिखना है। तो जिसके लिए ये मान कम आया है, कणों की संख्या कम आई है, तो इसके लिए कम आई है, तो इसके लिए वांट हॉफ गुणांक का मान सबसे कम होगा, इसका ज्यादा और इसका सबसे ज्यादा। ठीक है, कैसे तरीका अपनाया, ये परमाणु गिन लेने, एक एक दो, बाकी संख्या कितनी थी? दो, दो से दो गुणा कर लिया चार, एक और दो तीन, तीन तीन एकम तीन, एक और तीन चार, चार दूनी आठ। तो जिसके कारण कम आया वो उसका वांट हॉफ गुणांक सबसे कम है, जिसका ज्यादा वो ज्यादा, जिसका सबसे ज्यादा उसका सबसे ज्यादा। इस प्रकार से भैया टाइम तो बिल्कुल देखो लग गया, क्योंकि मैंने ज्यादा क्वेश्चंस फोकस कर लिए। अब अगर आप पूरे चैप्टर को अगर आप रिवाइज करना चाहोगे तो मेरे ख्याल से एक घंटे में आप पूरा चैप्टर रिवाइज कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो अगर ये आपको बढ़िया लगा और एक दो बातें आपने रिप्लाई करनी है। नंबर एक बात आपने रिप्लाई करना है कि ये ऐसे पढ़ने के बाद में आपको चैप्टर को रिवाइज करने में कितना टाइम लगा, और दूसरा आपने रिप्लाई करना है कि क्या ऐसे और चैप्टर्स जो अपने 10 दिन का शेड्यूल बनाना चाह रहे हैं क्या उसको हम लागू करें या नहीं करें। फटाफट कमेंट करके बताएंगे वीडियो खत्म होते ही, और साथ में वीडियो को लाइक भी कर लें, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है यार वो सब्सक्राइब भी कर लो। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Good luck, all the best for your board exam and this all the best for this, uh, revision schedule. Okay, goodbye.